अपने बुरे हालादव से उपर उठने के लिए एक सिस्टम फॉलो करना है यह ज़रूरे नहीं है अगर जो चीज हो रही है गलत हो रही है आप इसके खिलाफ स्टैंड अप कर सकते हो सिस्टम के खिलाफ जाकर सक्सेस होने वाली लव स्टोरी यह आज की मुवी की थीम है क्लास्रूम में उसे एक लड़की दिखती है जो बहुत ही रिजर्वट होती है इस लड़की को देखकर उसे अपनी याद आ जाती है और फ्लैश बैग में फिर अब यह मुवी चलने वाली है मुवी स्टार्ट होती है और हैं पुरा क्लास्रूम का इन्वार्मेंट दिखा इसके बाद हमें दिखता है कि इसके फ्रेंड इसके साथ है यह इस से आज कुछ भी बोलने ही होती है जब थोड़ी देर में इनकी छोट्टी हो जाती है तब दिखता है कि बहुत सारी लड़की आप भाग रही है नीना को लगता है कि क्या हुआ है वो भी जब देखने के ले जाती है तो उसकी फ्रेंड ने सुसाइड कर लिये सब लोग नीचे आ जाते है और उसकी फ्रेंड की फोटोज ले रहे होते है नीना फिर उसके पास जाती है एक जैकेट उसका लेती है और उसको कवर कर देती है बहुत सारी चाट्स बहुत सारी पाते हम सुनते है कि उ यह जब स्कूल आती है तो वहां डिटिक्ट्टू आया हुए होते है यह से कुछ ग्वेस्चन पूछना चाहते है उससे कहते है क्यों तुम्हारी फ्रेंड थी अगर वो कुछ ट्रवल में थी तुम हमें बता सकती हो क्या उसे कोई तंग कर रहा था निना बोलती है कि वो मेर बलर्ड पड़ा हुआ होता है निना के जो फ्रेंड थी उसके साथ भी यह हुआ था कुछ लेड़किया उसे बुली कर रही थी और यही चीज अब निना के साथ भी होने वाली है निना के फ्रेंड को ऐसा बलर्ड जब मिला था तो वहां वो बैट गई थी पर निना अभी नहीं बेटने वाले कर टीचर को वो पास बुलाती है टीचरों में निना और उसकी टीचर हमें दिखाई देते है टीचरों से कहते है कि मैं जो इस सिचुएशन हुए इसे हैंडल कर लूँगा पर तुमें भी अपने क्लास्मेट से अच्छे बरताओ करना है यानि कि इसका लास्ट टेस्ट में स्कोर contexts बहुत ही अच्छे थे ऐसा कैसे तुम कर रही हो तुम हमारे साथ स्टड़ी कर सकते हो हमें भी कुछ सीखे सकती हो वायलाज होती है यह अल्रेडी स्कॉलर होती है इन दौनो को मिलकर स्टड़ी करना चाहिए यह उस को बताती है पर वायलाही न नीना के फ्रेंड को बुली कर रही थी नीना उसे मना कर देती है इस घुरूप में से एक लड़की कहीती है कि ये खुद को हम सब से बेटर समझती है ये घुरूप फिर कैमेरा निकालता है और इसके फोटो लेना चाहता है नीना रिजिस्ट कर रही होती है पर फिर भी इसका फोटो ले ही लेते है निना जब रात में घर आ रहे होती है तो वो रस्ते से जाते जाती ये लड़किया फिर से इसे घेर लेती है ये कहीती है कि पहले हम तुम्हें पसंद करते थे पर पुलिस से तुने अब बात की है तो हमें बहुत ही अलग लगाए यह तुम्हें नहीं करना चाहिए था उसे वज़ा कर लेते हैं उसे मारते और कहते हैं कि तुमने उन्हें क्या बताया है नीना फिर घर आते हुए में दिखती है उसकी मदर वहाँ आय हुई होती है नीना के मदर illegal चीज़े बेचती है वो अलग शहर में रहती है अपनी बेटी को विजिट करती रहती है अगर वो यहाँ आकर रहे तो यह पकड़ी जा सकती है और इसकी बेटी के लिए भी dangerous हो सकता है इसलिए अलग city में ही रहना पसंद करती है नीना अपने मदर के बाल बनाते हुए उससे कहती है कि जब मैं entrance exam पास कर जाओंगे अच्छी university में चली जाओंगे बहुत सारे पैसे कमा कर हम अमारी situation चेंज कर सकते हैं इन दोनों का यही एक hope होता है अच्छी life के लिए नेक्स डे नीना के test का result आता है वसे बहुत अच्छे marks मिलते हैं इसके school में ही के normal test है होती है जिन बच्चों के score खरावाते है इनको teacher कहते है कि अगर तुमने अब अच्छा study नहीं किया तुमारी पूरी life खराव हो जाएगी मेनत करनी है तुम्हें अभी करनी पड़ेगी हम देखते हैं कि यह जो environment है यह बहुत ही competitive है अगर आपको अच्छा score आता है तभी आप live में कुछ कर सकेंगे अगर नहीं आता तो कुछ भी नहीं कर सकेंगे इस mentality के साथ यह सब बच्चे चलते हैं एक दूसरे से वो better है एक दूसरे को नीचा वो दिखाना चाते है आज जब नीना स्कूल से वापस आ रही होती है तो एक लड़के को बहुत सारे लड़के मार रहे है यह उससे दिखता है यह जो लड़का है यह हमारा man character है इसका नाम चाओ है चाओ को यह सब अब मार रहे होते है तो नीना पुलिस को कॉल कर देती है जो इसे मार रहे होते है यह नीना को देख लेता है और उसका फोन ले लेता है इसको भी वो मारने लग जाता है वो कहता है क्या तुम इसके लिए केर करती हो क्यों तुम इसे बचाना चाती थी उसको बुली करने लजाते है और कहती कि अगर तुम इसे पसंद करती हो तो इसे किस कर लो यह फिर जबरदस्ती इन दोनों से किस करवाते है चाव जमेन पर गिरा होता है तो थोड़ी दिर बाद उट जाता है और एक को बहुत ही जादा मार देता है सब लोग फिर वहाँ से चल जाते है नीना का जो मोबाइल था वो तूट गया था निकस दिन जब वो फेज़े स्कुल से वाफस आ रहे होती है तो चाव उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि उन्होंने तुमारे कितने वैसे लिये थे इसका मोबाइल खराव हो गया है तो ये भी रिपेर करने के लिए एक शौप पर वो इसे लेकर आता है इसी शौप पर एक काम करता है तो खुद ही रिपेर कर देता है चाह उसे कहता है कि अगर तुम्हें प्रोटेक्शन की जरुरत है तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ नीना कहीती है कि तुम अपने आपका खैल नहीं रख सकते वैसे भी मैं बहुत बड़ी यूनियोसिटी में जाने वाली हूँ मुझे तुम्हारी जरुरत नहीं है चाह उसे कहता है कि तुम बुली बन जाती हो या कोई और तुमें बुली करता है इस तरह से ही वर्ल्ड चलता है तुम क्या हो इसे पता आता है कि नीना किसी को भी बुली नहीं कर सकते नीना जब घर जा रहे होती है तो उसे प्रोटेक्शन देने के लिए इसके पीछी हो चलता है घर जाते चाते एक जगा पर नीना के पोस्टर लगाय होते है नीना खुरुक है नीना लायर है यह सब वहां लिखा होता है चाओ यह देदेगता है और नीना यह सब POSTER निकालती है, यह दिन जब ए सिप्टे स्कूल जाती हैं, तो सब के mobile पर यह POSTER भेज दिये जाती है, इस दिन नीना बहुत भ favor होती है, और घर जा रही होती है, तब चाओ उपने बाइक लेक लेकर आता है, चाओ से पुछता है क क्या तुम लाइक नहीं करती तु यहां क्यों आई हो। वो कहती है कि मुझे पता नहीं था कि तुम मुझे यहां लेकर आओगे। दिखेता है क्या यह ब्लेस तुम्हारे लिए घटिया है। चाओ का प्लेस चोटा साता है और यहां अकेला ही रहता है। इसके बाद नीना फिर घर चली जाती है। नेकस दिन हॉली बॉल की पैक्टिस हमें दिखाई गई है। यहां भी लायला हॉली बॉल उसमें मारकर फेकती है। नीना यह बॉल पकटती है और कहती है क्या तुम्हारा हो गया। ये बहुत ही आवासी उसे बात करती है ये उसके खिलाफ खड़ी होना चाहती है जब Nina staircase केसी जा रही हूती है तो लड़किया उसे धक्का दे देती है ये नीची गिर जाती है ये इनकी खिलाफ कुछ जादा करने सकती है स्कुल के होस्पिटल में आती है वह एक लड़का उसे मिलने के लिए आता है यह इसका एक फ्रेंड होता है यह उसे कहता है कि अगर तुम चाहो तो हम यह सब छोड़ कर यहां से चले जा सकते है इसे लाइक करता है उसके बाद बहुत सारे पैसे भी होते है यह नीना को कहता है कि तुम्हारे फ्रेंड के साथ जोवा यह तुम्हारे साथ नहीं होगा वो वीक थी, तुम स्ट्रॉंग हो नीना कहती है कि मैं भी उसकी थरा ही हूँ नीना फिर लाइला और उसका ग्रूप इन सब के बारे में पुलिस ओफिसर को बता देती है जैंग फिर हमें इन सब लड़कियों के इंटर्यू लेता हुआ दिखता है जब लाइला का इंटर्यू लेता है तो लाइला बहुत ही कॉन्फिटन्ट होती है जैंग इस पर शक कर रहा होता है तो उसे कहती है कि उसका खुद का ये decision था हम लोग छोटी मुटी प्रांक्स एक दूसरे पर करते ही है ये जो decision था ये उसका था उसके marks अच्छे नहीं आ रहे थे उसे फिर से एक ये repeat नहीं करना था इसलिए इसने suicide कर ली इसकी suicide की वज़े से इसकी मदर को भी बहुत अच्छे पैसे मिल गए है थोड़ा सा भी बुरा इससे नहीं लग रहा होता रात में फिर हमें देखता है कि जायंग और उसका superior ये दोनों dinner कर रहे होते है जायंग को उसका superior कहता है कि ये जो school की cases होती है ये बहुत complicated होती है जब principal के पास complaint आती है तो principal parents को बता देता है parents अपने बच्चे से फैर करती है तो बच्चों को भी पता चल जाता है यहाँ बता रहोता है कि अगर बच्चों को पता चल गया तो जादा bully वो करेंगे ये जो investigation है इस investigation से सही से कुछ भी निकल के नहीं आने वाला इसका कुछ conclusion नहीं निकलेगा Nixon में में दिखता है कि जैंग नीना से मिलने के लिए जाता है ये उसे गाड़ी में lift दे रहा होता है जैंग लैला के पास गया था उसके parents के पास गया था ये उसे बताता है लैला का जो parents होते है ये उसे बहुत ज़्यादा protect करते है ये अमेर होते है और ये समझते है कि उनकी daughter बहुत special है बाकी जो सब लोग है वो low life से ये ज़्यादा कुछ matter नहीं करते इसके घर में से इसे इस तरह की enforcement मिल रही है नीना से कहता है कि उसकी आख देखकर animals की वो आख है ऐसा मुझे लगा वो कुझे मैसूस नहीं कर पा रही थी नीना कहती है कि ये जो लोग होते है ये अंदर से डरे होय होते है इसे लिए बाहर से ये सब वो दिखाते है ये बोलती है कि मेरे मदर ने मुझे कहा था कि जब ये सब खतम हो जाएगा तो मैं adult बन जाओगी जब आप बड़े बन जाते हो तो सब चीज़े भूलने लग जाते हो पर मुझे ये नहीं पता कि बड़ा बनना कैसे है जाएग उसे कहता है कि बड़े बनना इतना जाता मुश्किल नहीं है तुम्हें इसमें सिर्फ जम करना है इसके बाद तुम खुदी सब figure out कर लोगी रात में नीना अपने मदर को call करती तो उसे पताती है कि सब कुछ ठीक है अपने मदर को कुछ पता चले ऐसा उसे नहीं लगता नीना कॉलेज भी अब खतम हो रहा है जादा दीन तक उसे ये सब नहीं जेलना पड़ेगा जब वो अपने घजा रही होती है ये सब लड़किया उसे घेर लेती है इसे मारने वाले होती है तो नीना यहां से भागती है एक जगा पर चुप जाती है और उफिसर को कॉल करती है पर ये लड़किया इसे छोड़कर चली गई है तो ये कॉल पर कुछ भी नहीं बात करती है ये फिर जैंग के पास आ जाती है उसे कहती है क्या तुम मुझे प्रोटेक्ट करोगे ये अकेली होती है तो जैंग के घर पर ये सोजाती है नीना के पास अपने प्रोटेक्शन के लिए पैसन ही होते तो जैंग एक नोटबुक लाता है इस notebook पर नीना को लिखने के लिए बोलता है कि वो उसका करजा उस पर है जब इन इस दिन school जाती है जो इसे protect करता है थोड़ा दूर ही खड़ा होता है ये एक साथ दिखा ही ने दे सकते है इसलिए ये सब वो करता है वाइलाई को धमका कराता है उसे कहता है कि नीना से तुम दूर रहना अब हर रोज जाव उसे protect करता है अब नेक सिन में दिखता है कि जाव एक बार में होता है वाँ फर फाइट हो रही होती है और इसके बोस ने इसे काम दिया होता है वाँ के जो सब लोग है ये pocket तो है मारने है या और एक गाएंग होती है तो इन दोनों में लड़ाई हो जाती है नीना के classmate होती है वो नीना के पास आती है और खेती है कि मुझे भी वो लोग bully करे है क्या तुम मुझे भी protect कर सकती हो नीना उसे कहती है कि तुम मेरे साथ घर तक आ सकती हो नीना फेसे जाओ के पास आ जाती है जाओ fight में था तो उसमें बहुत जादा मार खई है उससे पुछती है कि क्या तुमें दर्थ हो रहा है ये कहता है कि पहले होता था अब नहीं हो रहा है वो अपनी मदर के बारे में केता है मेरी मदर और मैं अकेला था उसका एक boyfriend था पर उसे जब मेरे बारे में पता चला तो हो मुझे छोड़ कर चली गई ये दोनों जो है ये बहुत ही अकेल है अब इसके बाद ये दोनों बहुत सारी चीज़े एक साथ करते हुए हमें दिखते है ये सीटी फिरते है एक्वारियम जाते है ये दोनों इक दूसरे से प्यार करने लग जाते है चाओ उपने फ्रेंड के साथ हमें दिखाया गया है और उसे पूछ रहाता है कि अगर हम यूनिरसिटी में जाए तो उसके बाद अगर जॉब तो हमें कितने पैसे मिल सकते है उसका फ्रेंड उसे अमाउन बताता है और ये बहुत जादा पैसे होते है चाओ पूछता है कि क्या हम इतने सब पैसे कमा सकते है ये कहता है कि अगर इतने पैसे कमाने होंगे तो हम बैंक लुटना पड़ेगा यानि कि जाओ नीना की तरह क कि जब ये अपना entrance exam clear कर लेगी बहुत अच्छा job इसे जब लगेगा तब ये दोनों एकसाथ रहेंगे तब तक के लिए चाओ उसे सब चीजों से protect करने वाला है Next day हमें दिखता है कि चाओ को कुछ पुलिस पकड़ कर लेकर जाती है एक serial rapist घुम रहा होता है तो कुछ बच्चों को उठा कर लेकर जाते हैं उन्हें identify करने के लिए चाओ को जब ये पुलिस लेकर जाते हैं तो पुलिस के पास ही से रुखना पड़ता है नीना को जो protection चाहिए आज उसे नहीं मिलने वाला जो वायला और उसका gang होता है ये सब अप नीना को घेर लेते हैं ये इसे बहुत ही मारते हैं इसका photos भी निकालते हैं और इसे कहते हैं कि तुम अपने आपको क्या pretty समझती हो लड़कों को भेज रही हो मुझे धमकानी के लिए इसके फिर वायला को माय देने वाला होता है पर ये इसे रोक लीती है नीना के hairs भी उन्होंने cut कर दिये थे तो अब सही तरीके से ये उसके hair cut कर देता है नीना हो अकेला ना लगे तो इसलिए अपने hairs भी हो cut करता है अब जो नीना के entrance exam है इसका दिन आ चुका है चाओ उसे best stop लग देता है और entrance exam देती है इसके बाद next scene में हमें दिखता है कि वायला की dead body कुछ लोग को मिलती है चाओ के friend को police उटा थी है वायला की murder के लिए जो गाड़ी use हुई थी ये चाओ की friend की है police इससे पुछती है कि जब murder हुआ था तब तुम कहा थे है वो कहता है कि मैं hospital में था तुमारी car कहा थी ये कहता है कि ये चोरी हो गई थी police कहते है कि तुमारी car तो अब तुमारे पास है यानी कि कोई तुमारे जानने वाला ही था जो एक car लेकर चला गया था अब मैं फ्लाश बैक में दिखता है कि चाओ ने अपने फ्रेंड से गाड़ी ली थी, उसे उस्पिटल में छोड़ दिया था, उसे कहा था कि अगर तुम्हें कोई पूछे तुम सच सच बता देना, तो इसका फ्रेंड सब कुछ सच डिरिक्टू को पता देता है, वाइला न पता है कि इतनी तकलिफ तुम्हें इस नहीं दी थी, पर फिर भी तुमने क्यों नहीं केस फाइल की, यह कहती है कि मेरी इंट्रांस एज़साम आने वाली थी, मुझे कुछ डबल नहीं चाहिए था, यह इसे बहुत ही फोर्स करते है कि वो कुछ बोल दे, पर यह कुछ भी कर जाता है, उसे कहता है कि पुलिस को बताना कि मैंने भी तुम्हें मोलेस्ट किया था, तुम्हारा और मेरा कोई भी रिलेशन्शिप नहीं है, हम दोनों कभी एक दूसरे से नहीं मिले है, यह तुम पुलिस को बताना, नीना कहती है कि मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सक जो थी उस पर भी ट्रेस चाओ कही थे चाओ फिर कनफेस कर देता है चाओ कहता है कि मैं सिर्फ उससे धमकाना चाता था उसने मुझे रेजिस्ट किया और उमर गई अब हमें इसके बाद एक फ्लैश बैक दीता है इसमें नीना अपने घर जा रही थी और वायला उसके पास आ रही होती है वायला उससे कहती है कि मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे भी दे सकती हो नीना कहती है कि मुझे तुम अब दिखो मत मैं पुलिस कंप्लेट नहीं फाइल करूंगे नीना को उप उससे बात नहीं करनी होती है पर फिर भी उसके साथ हो जलने लग जाती है वायला फॉर्टेक्शन को प्रोटेक्शन करने के लिए चाओ ने mobile किया ह। यह पोलिश ओफिसर चाओ को कहता है कि मुझे नीना ने सब कुछ बता दिया है कि तुमने ही किया है। नीना के पास आकर एक चाओ ने हमसे कहा है कि यह सब तुमने कहा है। यह इन दोनों में दराय बना जाते हैं यह सब कुछ सच बताते पर यह कुछ भी नहीं बोलते अपना जो statement होता है इस पर है फर्म रहते हैं यह डिडिट्टू इन दोनों को एक दूसरे के आमने सामने भी लाता है पर यह कुछ भी एक दूसरे से कोई relation है इसा कुछ भी नहीं चाताते जैंक की कोवरकरों से बुछ थी है कि तुम तो पहले निना को बचाना चाते थे तुम अब यह सब क्यों कर रहे हो जैंक कहता है कि जो blame है वो चाव अकेला लेने वाला है अगर ऐसा हुआ तो निना अपने आपके साथ जी नहीं पाएगी वो बहुत ही guilty महसुस करी की और अपना life बरबाद करतेगी इसके बाद चाव जेल में चला जाता है निना का स्कोर भी बहुत ही अच्छाता है इसके मदर बहुत ही खुश होती है या फिर निना से मिलने जैंग आता है उसे congratulations करता है जैंग इससे कहता है कि तुम्हें मालों है कि वो guilty नहीं है पर फिर भी तुम्हारे सजा वो काट रहा है क्या तुम अब अपने साथ खुश रह सकोगी जैंग उसके पीछे ही आता है इसे मानने लग जाती है कही थी है क्यों तुम हमें अक्यला नहीं छोड़ रहे क्यों तुम हमारे पीछे पड़े हो उसे समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है वो अभी भी trial में ही है पर वो बहुत सारे साल जेल में जा सकता है अब वो तुमने confess कर दिया तो तुम दोनों की sentencing बहुत ही कम हो जाएगी थोड़ी सालों में तुम जेल से पाहर आ जाओगे निना फिर decide कर लेती है कि उसे सब कुछ सच बताना है निना चाओ से मिलने के लिए जाती है अब हमें चाओ और निना ये दोनों पुलिस के गाड़ी में दिखाए गए है चाओ निना से पूछता है कि क्या तुम्हें डर लग रहा है वो कहती है कि मुझे पहले डर लग रहा था अब मुझे नहीं लग रहा यह अपने future को किस तरह से देख रहे है यह हमें इस scene से दिखता है यह पहले डर रहे थे पर अब यह नहीं डर रहे है यह scene और यह movie यह दोनों खतम हो जाते है पर हमें अब पता है कि जेल से वापस आने के बाद नीना अब teacher बन चुकी है जिस तरह से bullying उसके साथ होई थी किसी और के साथ नहीं होने देगी movie के first में हमने देखा था कि यह लड़की को इन्योटिस करती है जो लड़की उसके classroom में होती है इसकी bullying हो रही होती है तो इसे आप वो support करेगी नीना और चाओ यह दोनों एक दूसरे के साथ ही थे इन दोनों ने अपने लिए एक अच्छा सा future बना लिया है इस movie के जो सब scenarios थे यह बहुत ही dramatic थे पर एक बड़ा सा topic यह movie touch करती है इस movie में हमें दिखाया क्या है कि जो classroom के बच्चे होते हैं जो teachers होते हैं हमेशा एक दरार बना कर रखते हैं यह कहेते हैं कि जो अच्छे mark летे हैं यही life में कुछ अच्छा कर कर जाते हैं दूसरे जो सब है यह घटिया life जिने वाले हैं और कोई भी अपने life के साथ अच्छा नहीं कर सकते हैं यह इस mentality में इने रखते हैं जो इस classroom के बच्चे होते हैं, ये दुसरे बच्चों को bully करते हैं, इनके आगे वो जाना सके हैं, इसके लिए हमेशा उन्हें तकलिफ देते रहते हैं, नीना भी इसी mentality का victim होती हैं, नीना भी यही समझती हैं, कि ये चाओ से बेटर हैं, चाओ के जो हलात थे वो खराब थे, इसलिए ये सब वो कर रहा था, इसमें इसकी कोई भी गलती नहीं थी, जो competition की mentality होती है, ये कुछी बच्चे इसमें पास होने वाले हैं, मुवे में दिखता है कि 90 लाइक बच्चे इस entrance exam को देते हैं, इसमें से सब तो पास नहीं होने वाले, बहुत दिक गिने जुने बच इन दोनों ने एक साथ लिया है, अब एक दूसरे को उचा नीचा नहीं दिखाना चाते हैं, ये मुवे एक message हमें देती है, कोई superior नहीं होता और को inferior नहीं होता, सब लोग अपनी life के साथ कुछ ना कुछ तो अच्छा करे लेते हैं, लास्ट में इन दोनों ने अपने लिए future बना लिया है, नीना जेल में गई थी, पर वो इसके बाद भी teacher बन चुकी है, इस world को एक ही तरीके से देखना, ये कितना गलत है, एक message ये movie हमें देती है, ये वीडियो हम ये ही खतम गरते हैं, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओका, तो प्लीस इस वीडियो